बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन। ये इसमें हमारा दूसरा मेथड बनता है, दूसरे मेथड से कर सकते हैं, लेकिन इसमें मैंने वही फर्स्ट यूज़ किया है ताकि आपके लिए आसानी रहे। यहाँ हमें गिवन है three x plus four y is equal to eleven, तो हमने three x plus four y का क्यूब ओपन कर लेना है। जो चीज़ हमें यहाँ पे गिवन होगी ना उसका क्यूब ओपन कर लेना है, या हम इसी को टेक करके इसका क्यूब ले सकते हैं, जिस तरह मैंने इसी तरह का क्वेश्चन आगे किया हुआ है दूसरे मेथड से। वैल्यूज़ पुट कर देंगे, सेम मेथड जैसे वो था, फार्मूला ओपन किया क्यूब का और वैल्यूज़ पुट कर दी, बस ये कंटिन्यू है। दूसरे पेज पे इसका आंसर लिखा है, ये जो प्लस का नंबर था इधर आके माइनस का हो जाएगा। इसी तरह क्वेश्चन नंबर एट, फर्स्ट वाले के फर्स्ट कह रहा हूँ, सिक्स वाले क्वेश्चन की तरह बिल्कुल सेम है, वो प्लस का था, ये माइनस का फार्मूला बिल्कुल सेम है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, जो मैंने दूसरे मेथड से की है। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है कि दूसरे मेथड से कर रहा हूँ, मे बी इट्स ईजी, आपको आसान लगे। ये five x minus six y में गिवन है ना, इज इक्वल टू थर्टीन, ये हमने टेक कर लेना, ये लिख लिया। फिर हमने इसी का क्यूब ले लिया, क्यूब ओपन किया, फर्स्ट का क्यूब माइनस सेकंड का cube minus three first and second का मल्टीपल और साथ ही मल्टीपल हो गया जिसका हमने क्यूब लिया था वो नंबर, एज इट इज़ ही है ना फार्मूला भी। अच्छा, इसका थर्टीन का क्यूब ओपन कर लिया। अब इसका फाइव एक्स का क्यूब क्या बनेगा, फाइव का क्यूब भी आएगा, एक्स का क्यूब भी, सिक्स का क्यूब भी आएगा, सिक्स का क्यूब कितना होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन, वाई का भी आ गया। इस तरह ये तीनों नंबर आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं सारे। ये जो बाहर वाले तीन हैं इनको मल्टीप्लाई कर, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी, एक्स और वाई आ गया। Five x minus six y की जगह पे क्या पुट कर देंगे, thirteen. Twenty one minus ninety seven, sorry twenty one hundred ninety seven वैसे ही आ गया। ये चीज़ हमने फाइंड करनी थी और ये तीनों आपस में मल्टीपल जब हम कर देंगे, एक्स वाई की वैल्यू भी पुट कर दी, एक्स वाई की जो हमारे पास थी सिक्स, तो माइनस का नंबर उधर आके जब हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये प्लस का बन जाएगा और प्लस करने के बाद हमारे पास ये आंसर आ जाएगा।